तो आपको कुछ याद रहेगा थोड़ा बहुत आपको मैं फटा फट से रिवाइस करवा दूगा एंदेन हम लोग बढ़ेंगे आगे ठीक है तो चलिये everyone over here good morning sundram gupta good morning omkar girmes sanjay anirudh komal shreya arsh then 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 arsh khan awan थेखेंगे चलिए very good morning everyone very good morning I just hope that you're doing super duper amazing right राइच हो खेस्ट तुच लिया आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं यूरेडिए आधी कि एव्यान ओकिन आधी एविवन अिथ अचिस्जेट। तो बच्छा बार्टी कल हम लोग नें इलास्टिसिटी ऑप यह यह बन इलेस्ट इव क्या होता है पहले फटा फट से बढ़ता है यह थोड़ी ना हुई बात इबात को नहीं है इबात को नहीं बटा गलत है यह चीक है तो elasticity of demand में हम लोग नहीं क्या देखा था elasticity of demand में we have seen about perfectly elastic perfectly inelastic relatively elastic relatively inelastic and unitary elastic यह price elasticity में देखे थे 5 टाइप basically हम लोग ने 4 टाइप देखे थे price elasticity, income elasticity, advertisement elasticity and cross elasticity यह चार टाइप हम लोग ने देखे थे चारो के हम लोग ने formulas देखे थे formula क्या था percentage change in demand upon percentage change in price percentage change in demand upon percentage change in income, percentage change in demand upon percentage change in advertisement expenses percentage change in demand of goods x upon percentage change in price of goods y यह सब कुछ हम लोगों ने देखा था जी हां मैं विल्कुल ठीकूं बेटा सुन्धरम ठीख है ध्यान दे तो हम लोग ने क्या देखा था फिर से एक बार percentage change in demand upon percentage change in price percentage in demand upon percentage in advertisement Expenses percentage in demand for goods x upon percentage change in price of goods y तो यह चार टाइप्स हम लोगों ने देखे थे हैं यहां पर आप लोग देख सकते हो प्राइज एलास्टिस्टी इंकम एलास्टिस्टी एडवर्डाइजमेंट एंड क्रॉस इसके कल हम लोगों ने फॉर्मूलाज देख लिए ठीक है मुविन फरवर्ड नाओ ठीक है मूविं फर्वर्ड नाओ टुदी प्राइज़ लास्टिस्टी थू है hundred फेर अटेन्शनण ए नीियर अनए अदीड क्राइज इस आ क्ली पांस टाइप है कौनसे कौनसे फर्फेक्तली इंञटेक फिर्फेक्टली इंञचेक पर्फेक्तली इनलास्टेक एत जी हाँ यह पांस टाइप हम लोगों ने देखे थे और अभी मैं आपको कहना चाहता हूँ मैं आपको यहां पर अभी कहना चाहता हूँ क्या यह मेरा डिमांड कर है यह मेरा यहां पर क्वांटिटी है यहां पर है मेरा प्राइस नाव यहाब तो अन्डेस्टैंड ओवर यह मैं कॉंटिटी इस फिक्स्ट इस फिक्स्टैंड बटाओगा उसके एमसे क्यूज बताओगा और फिर बाद में 5 ग्राफ पांच ग्राफ के कितने सारे एमसे क्यूज पॉसबल हो बताओगा उसके पाद 5 ग्राफ का बर्डस आई विउ 5 ग्राफ का सॉमरी ठीक है पका याद रहेगा आज ही खतम करेगा इसको क्या बलेगे हम लोग अब देखना इसके दिबांड यहां पर फिक्स हो गया है मैं यहां पर एक imaginar प्राइस लेता हो मेरी प्राइस यहां पर एक और imaginary price के लिए पी-वन मैंने और imaginary price के लिए P2 आरे यार P पर भी मेरा quantity इतना ही चे P1 पर भी इतना ही चे P2 पर भी इतना ही चे आरे मतलब quantity में change होई च नहीं रहे होई च नहीं रहे भाई मतलब price कम होने के बाद भी हम लोग जादा नहीं करीद रहे price जादा होने के बाद भी हम लोग जादा नहीं करीद रहे पर्फेक्टली इनलास्टिक सर पर्फेक्टली इनलास्टिक मतलब क्या सर पर्फेक्टली इनलास्टिक मतलब सॉल्ट सॉल्ट का एक्जांपल देता हूं ठीक है हमारे जो स्टुडेν्ट है कौन राहुल राहुलवीजल चीटर राहुल ने क्या किया एक बार राहुल ने बला मम्मि नमक का प्राइस कम कर गया है में' ग्रॉसरी च्रॉपय का था अभी नमक कदरा रुपए में मिल रहा है कल से मेरी सबजी में तुम पहले एक चमच नमक डालते थे तो अभी दो चमच नमक डालना ममी क्योंकि प्राइस कम हुई है और मैंको अभी तो बिलाए जानजिये पर्फेक्टली इनिलास्टिक पहले नमक 15 रुपए का मिलता था हमारे राहुल इन्होंने क्या क्या पता है इन्होंने बोला कि मम्मी नमक पहले 15 रुपए का मिलता था अब aट कल से प्योंकि या surprised लगता है तो लगता है तो प्राइज इंक्रीज होने दो प्राइज डिक्रीज होने को लितना अपने को लगने ही वाला है ना प्रो अपने को फरक पढ़ रहा है कि प्राइज से यहां पर नहीं पढ़ता है तो यहां पर क्या है प्राइज इंक्रीज से भी रखने परता डिक है कुछ फरक नहीं पड़ता है तो this is known as vertical line this is known as vertical demand curve this is known as vertical line which is parallel to y axis यहाँ पर मेरा elasticity कईसे रहेगा यहाँ पर मेरा elasticity ठीक है यहाँ पर मेरा elasticity कईसे रहेगा elasticity is equal to zero elasticity equal to zero यहाँ पर मेरा क्या लिए गुवा vertical line parallel to y axis vertical line parallel to y axis इसको क्या बोलते है perfectly in elastic इसको क्या बोलते है with elasticity is equal to zero elasticity is equal to zero right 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 so it is vertical line it is parallel to y axis तो आपको सवाल पूचा जाएगा कईसे आपको सवाल पूचा जाएगा आईसे वर्टिकल line parallel to y axis मतलब उसको कौन से टाइप का elasticity कहते है perfectly inelastic perfectly inelastic मतलब उसका value कितना रहेगा value elasticity is equal to zero when value elasticity is zero मतलब वो कौन सा टाइप है perfectly inelastic समझ में आवे गाई बचा फाटी अरे वैसा इस तरीक ऐसा परता है इस तरीक पूचे जाएगा वर्टिकल लाइन है मतलब कौन से टाइप पर उसकी वर्टिकल लाइन पारलेल to y axis perfectly inelastic it is perfectly inelastic what is the value of the elasticity elasticity is equal to zero when elasticity is equal to zero कौन सा डिमांड कर होगा कुछ परकने पड़ेगा ठीक है ठीक है यस समझ में आवी गई बचा पाटी है हो गया यह perfectly inelastic graph number one अवारख थाई गई हो अभी लिखना है तो लिख लो इसको में गायब करने वाला हो और एक बार अगर यह गायब हो गया तो फिर से इसको अपर लेकर नहीं सकते हैं मैं पहले बता रहाँ आपको come on everyone फटा फट से लिको एक मिनिट के लिए रुकूगा मैं otherwise मैं रुके गाँ नहीं हाँ उसके बाद मैं रुके गाँ नहीं हाँ यह यह सु कि चलिए आगे बड़े डन अगे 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 बढ़ रहे है अभी अपना आगे बढ़ रहे है इसको खत्म कर देगे कि शतर में चाब फिर से नहीं आएगा बढ़ी देखां यहां पर क्या यह ह्यां होरीस्टल लाइन यह का है मेरा प्राइस यहां पर क्या है कॉन्टिटी स्वाट इस वाट इस दिस सब्सक्राइब हाँ वाट इस दिस सर सुन्दरम गुप्ता के रहा है कि सर एक बार रिविजन करवा दो सर आप तक का पूरा जो पढ़ाया है तो तेंचन मत ले विटाइव टाइव टेकर अवर्रीटिंग ठीक है तू तू जो मैं पढ़ा रहा हो भी उस पर द्यान दे ठीक है जिसको अपन बोलेंगे horizontal line parallel to y-axis, क्या बोलेंगे इसको, horizontal line parallel to y-axis, इसको अपन क्या बोलेंगे, perfectly elastic demand, क्या बोलेंगे इसको, perfectly elastic demand, तो यहाँ पर मैं रिखता हूँ, horizontal line parallel to x-axis, तो यह demand curve क्या है, horizontal curve है, demand curve क्या है, horizontal curve है, ठीक है, yes, horizontal curve है, और इसको, अपन क्या बोलेंगे, elasticity is equal to infinity, और यहाँ पर क्या बोलेंगे, इसको, perfectly elastic, perfectly elastic, ठीक है, तो यह कहा है, perfectly elastic, yes, perfectly elastic demand, perfectly elastic demand, ठीक है, yes, perfectly elastic demand, तो horizontal line parallel to x-axis, elasticity is infinity, and perfectly elastic demand, इसको कहते हैं, मतलब सरी यह क्या है, the slightest change in the price is going to have infinite change in the quantity demanded, क्या बोल रहा हूँ है, the slightest change in the price is going to have infinite changes in the quantity demanded, मतलों, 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 थो तो यहाँ वोल रहा है, the slightest change in the price is going to have infinite changes in the quantity demanded, right, दिवान शहा करता है कि सर मैं ना रेकॉर्ड देखता हूँ और सर चैट बीच में पड़ो मत बेटा मैं लाइफ पड़ा रहा हूँ और लाइफ पड़ाने में इंटरेक्शन सुडेंस के साथ होता ही है और होना भी चाहिए ठीक है तो इंटरेक्शन अगर होता नहीं है तुम क्लास में जाते है तो इंटरेक्शन अच्छा लगता है मजाक होना चाहिए लेकिन बाद में ना तुम्हें तो थोड़ी बहुत चाट तो हो नहीं वाली है, यू केन वाच इट इन दे रिपा, 2X स्पीड, 3X स्किप कर दो, जो तुम्हें करना है करो, ठीक है, बर दिस इस दे वे आफ माइटीचिंग, और यू तुम्हें करना है करो, ठीक है, कोई बात नहीं, तुम देखो, समझ में आएगा, बड़े सीरियस सीरियस लग रहे हो तुम जिंदगी, मैं इतना सीरियस जिंदगी में रहना नहीं चाहिए, तो टीचर और स्टूरंट का कनेक्ट बनता नहीं है, और ये इंटरेक्शन जब बनता है, टीचर और स्टूरंट का, तब स्टूरंट को इंटरेस्ट आता है सब्जेक्ट में, ठीक है, तो भाईया, आगर मैं पढ़ता नहीं था ना, लाइफ चैट, तो ये, ये तुम्हारी चैट भी नहीं पढ़ता था भी, तो अंकर सर्मा कहे रहा है, सर्में रेकॉर्ड देखता हूं, ये यॉर दे बेस्ट, भाई, जिन्दगी में सीरियस होकर, किसी को कुछ मिला नहीं है, सीरियस दे बता रहा हूं, और ये इंटरेक्शन के कारण, मेरे एक इंटरेक्शन के कारण, ये नहीं जाएगे, कोई भी टीचर देख़्ों बेटा, नहीं में बताता हूं, इन लोगों को पता होना चाहिए, अगर इंटरेक्शन नहीं करेंगे, अगर श्टेडी मोनोटोनस हो जाती है, और जब श्टेडी मोनोटोनस होती है, तो इस रियली बिकम डिफिकल फॉट वो तो स्टूडेंट, वो घर में अकेला बेटा है, और वो सिफ लेक्चर देखे जा रहा है, एक भी मों पागल हो जाएगा सिफ लेक्चर देख देखकर, उनकी कॉलेज लाइफ तो तुम्हारी है नहीं, तुम्हारी जिंदगी खराब एकदम, ठीक है, चलिए, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं, तो होरिजोंटल लाइन पारलल टो एक्स एक्सिस, येस, तो स्लाइटेस चेंज इन प्राइज इन फाइन चेंज इन तो कॉंटिटी दिमांडेट, येस, इलास्टिश इस इन फिनिटी, येस, अगर वो परफेक्टली इलास्टिक है, तो उसकी क्या वैल्यू रहेगी, तो आपको ऐसा सब कुछ आ सकता है, जी हाँ, आपको ऐसा सब कुछ आ सकता है, बिल्कुल इसमें सवाल आ सकते हैं, आगे बढ़ते हैं, अगले पर्टिक्लर, ग्राफ की तरफ, ये है P, ये है P1, ये है Q, ये है Q1, आप देखना बेटा यहां पर, P से P1 हुआ, Q से Q1 हुआ, आप यहां पर अगर देखोंगे, आप लोग तर इस डिक्रीज इन दिक्रीस इन प्राइस, बट देर इस इन्क्रीस इन दिमान, but decrease in the price is less and increase in the demand is more decrease in the price is less but the increase in the demand is more we are going to identify the elasticity by the change in the demand by the change in the demand but that is going to be with respect to the price but the change in demand is more than the change in price the change in demand is more than the change in the price we are going to tell it that relatively elastic demand relatively elastic demand relatively elastic demand ठीक है yes that's amazing बाइस से मैं रेकॉडड़ी देखता हूँ आप से मिलना है तो थैंक्यू सो मच्छ फंकर्ज सर आप सरे पर बचापार्टी हम लोग इसको क्या बलेंगे यहाँ पर क्या बलेंगे फ्लाटर कर्फ है आपको समझ भाएगगा फ्लाटर क्या है स्टिंपर क्या है यह इस्टिपर है यह इस्टीपर है इससा दीर धीर नीचे जा रहा है इसको गजेंगे खका पर क्या रहेगे ठीक है तो यहाँ पर relatively elastic relatively elastic greater than one and flatter curve relatively elastic greater than one and क्या है and क्या है फ्लाटर कर्व ठीक है आपको mc क्यों आएगे इस पर चीहां क्या एमसी क्यों आएगे relatively अगर elastic तो उसका value क्या होगा greater than one greater than one है तो उसका नाम क्या होगा relatively elastic और अगर relatively elastic तो उसका कर्व कैसे रहेगा flatter कर्व जेनरली यहाँ पर कव होता है यह यह situation कव होती है luxury goods के case में generally that is a relatively elastic luxury goods के case में सर कैसे अभी जेखो generally क्या होता है तुम लोग कुछ खरीदने जाते हों तो luxury goods होता है यह फिर अच्छा खासा goods है मतलब ठीक है उसकी थोड़ी से भी price कम हो जाती है तो मतलब maximum लोग जाकर purchase करने लग जाते है उस चीज़ों को ठीक है तो generally in case of luxury goods what happens थोड़ा सा भी price change वहा तो लोग उस पर नजर बनाए रखते हैं तुरंत जाकर खरीदने लग जाते हैं ठीक है relatively in elastic के पास जाने वाले हम लोग बहुत मजाएगा अब ध्यान दुआ अब ध्यान दुआ अब ध्यान दुआ आगे बढ़ना relatively in elastic होगा अभी करें बंद इसको आगे बढ़े आगे बढ़े चाली है awesome औरे वहाँ पर किसी जाले गया आगे है हाँ पर हम आपयां अब दुआ को अपको प्राइस में ग्रेटर गृतर इंसरी ट्राइस में घ्रिषेंगे लिव अंफ लोग घर्तिस सब्सक्राइब AR vaccine quantity का change हो है that is less than the change in the price so the change in the demand is less than the change in the price. तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे relatively inelastic. मैंने क्या बोला elastic और inelastic किस पर depend करता है? demand कितना change हो रहा हो उसल तो demand यहां पर price से कम change हो रहा है? हाँ. तो उसको आपर क्या बोलेंगे है अभी relatively in Elastic relatively in Elastic relatively in Elastic तो इसको क्या कहते है इसको कहते है इसको क्या क्या कहते है स्ट्पर करफ ठीक है तो यह है वेरा डिमांड कर और यहां पर हम लिकेंगे क्लेकिछन गेंगे स्टिपर कब लिकेंगे ठीक है यहां पर क्या होगा relatively inelastic demand यहां पर क्या लिकेंग क्या पर less than one और यहां पर सर ऐसे क्यों होता है मैं आपको बताता हूं एक example होता था हूं मैं for example let me take a example of नफीसा नफीसा अब नफीसा ने क्या किया नफीसा एक बार टाबलेट्स करिदने जाती तो टाबलेट्स करिदने जाती है तो उसको पता चलता है कि 50 percent off है क्या 50 percent off है अभी तो नफीसा ऐसा थोड़ी ना करेगी कि 50 percent off है तो बहुत सारा box भरकर दवाईया लेकर आगई और पपा को ला पपा यह देको अभी पाट चे साल तक अपने को कोई टेंशन नहीं है पपा ने क्यों क्या हुआ हुआ पपा 50 discount जब भी चलते हैं तो खरीते ना जादा तुम्हेरे को discount देखा हुआ पर मेडिसेंट पे तुम्हें खरीत कर लेकर आगई पपाने का ऐसे नहीं होता है वेटा पपा 50 discount 50% मजा के 50% लेकर आगए पापा कोई कोई वाद नहीं पापा क्या रहे भाई ते को समझ नहीं आ रहा है मैं क्या बोलू तेरे को हां इटीज़ी नेसेसीटीज हम लोग तभी खरीते हैं जब हमको वह प्रड़क्ट लगता है जस्ट वह प्रड़क्ट की प्राइस का ऑच रेडीऊ हो जाए तो दो भी हम लुख रीतियगे है जब वह रिक वाइड है रहाद राइवाध हम लोग खरीते गे क्या नहीं खरीते ग корउन कर सकते है तो व्यट्विक विथ में क्या है तो इतना फ़रक्त नहीं परता ह rec help आपक्झले जोब पेकिंधर अ necessity के case it can be relatively inelastic it can be relatively inelastic right right okay getting everyone yes समझे आवी गया समझे आवी गया बचाफ़ पार्टी यस अभी लास्ट वाला ग्राफ बचा है ठीक हो बता तुम नहीं लिखा होगा मैं आपको बता दे तहों किस पर आएगा आपको steeper curve है उस पर mcq आएगा less than one उस पर mcq आएगा relatively inelastic उस पर भी mcq आ सकता है necessity उस पर भी mcq आ सकता है अब देखिए बच्छा party यह–वन है को हन्टिित्यव है कहनो है के मनंतों हेड़ब कर भी माणद इम्हांद कर वे अवन को प्राइस यहां पर कि प्राइस आप डीकरीस को इपर कांडिटी देक व्रकॉर हेट वाद proportion बीलकुल उत्रेज दिर ग्रीं X चिए प्राइस बेटा 10% से नीचे गया था प्राइस 10% से नीच गया था नीच ठीक है और कॉन रिटी 10% से उपर गया बटा शेम टू सेम एकदम सेम टू सेम ठीक है आई होब एट वह सेम लग रहा है नहीं भी लग रहा तो अजिम कर दो सेम है ठीक है तो जुतने से प्राइस गिरा उतने से सेम टू से सेसे इंक्रीज हुआ एकदम सेम अगर 20% से नीच लिए 20% से उपर यह 30% से नीच तो ओपर तो आपको मैं यह कहना एक बाते मत करो ठीक है एक बार मैं तुम पर बाते मत करो ठीक है एक बार मैं तुम को फिर से पाचो ग्राफ एक इस पर बताने वाल हो ठीक है बहुत इस यह हो जाएगा एक दम प्लास में पूरा हो जाएगा अधरवाइस इफ एक बार आपको देखना होगा एक बार बात में रिपीट भी लेक्शे देख ले अधरवाइस रिविजन सेशन देख ले तूसमें भी कम्प्रेट हो जागा डोंट वरी अट रॉल ठीक है टेंचन लेने का नहीं ठीक है इस वेरी वेरी सिंपल Elasticity is equal to 1 इसको पर क्या बोलते हैं Unitary Elastic ठीक है मैं आपको बताता हूं बेटा और आगे जब जाएंगे आपन Determinants of price elasticity देखने वाले हैं तब चीज़े और clear होगी मैं आपको एक बार बता देता हूं देखो Elasticity मतलब क्या है Responsiveness of a change Elastic मतलब क्या है Ztyد Elastic मतलब क्या है Kurisch Elastic मतलब क्या है हमें फरक पढ़ता है Garden Elastic मतलब क्या है मुझे फरक नहीं पढ़ता है मतलब prices कितने भी कुछ भी हो जाए हम लोगों थोड़ा सा कम फरक पढ़ रहा है ठीक है एक तो कुछ भी नहीं पढ़ रहा है या तो फिर कम पढ़ रहा है कुछ भी नहीं पढ़ रहा है तो perfectly inelastic थोड़ा फरक पढ़ रहा है जादा नहीं relatively inelastic बहुत फरक पढ़ता है तो infinity थोड़ा जादा ही फरक पढ़ रहा है greater than one ठीक है तो इसको अपन क्या कहते है फरक नहीं पढ़ता है मतलब क्या है इनलास्टिक और फरक पढ़ता है मतलब क्या है इलास्टिक ग्रेटर चेंज ना फरक पढ़ रहा है तो तो इलास्टिक लेस चेंज ना फरक नहीं पढ़ रहा है तो लेस चेंज है इनलास्टिक तो ऐस आई है ठीक है तो जो से साल्ट का क्या था कुछ फरक ने पड़ता है मतलब क्यास कितने में नियुक्त तो क्या है perfectly inelastic right perfectly inelastic right तो कुछ-कुछ चीज़े इतनी important नहीं होती है जिसको पन पॉस्पन कर सकते हैं जिससे इतना फरक नहीं पड़ता है तो वो क्या हो जाएगा वो inelastic में आ जाएगा relatively inelastic में right कुछ-कुछ चीज़ा luxury होती है और फरक पड़ता है प्राइस काम होई तो जादा खरी देंगे भाई जादा खरी देंगे तो क्या है greater than 1 and slightest change in the price is going to have infinite change in the quantity demanded perfectly elastic perfectly elastic और same to same change होगा है मतलब same proportion में change हो रहा है मतलब unitary it is equal to 1 it is unitary which is equal to 1 ठीक है 15 से भी ज्यादा mcq हो गए sir so nice yes बेटा so nice ठीक है I hope that अभी आपको थोड़ा थोड़ा और clarity आ रहा है और अभी देखो अभी आपन पूरा मस्त पांच ग्राफ ड्राफ करेंगे बेटा देखो यार मेरा यह मानना है कि आप लोगों को पड़ाई करना या फिर कोई भी पड़ा देगा लेकिन उसको याद कैसे करना that is more important उसके notes कैसे बनाए उसको summarize कैसे करे हमारा जो time है first reading का third reading का वो कम होना चाहिए तो वो कम होने के लिए मैं आपको mind map बताता हूँ और मैं आपको birds eye view देता हूँ आप यहा लेकिन जब हम लोग 5 graph एक साथ करेंगे तो जो confusion दिखाई दे रहा है ना वो confusion वहां से 5 graph एक साथ देखकर confusion दूर हो जाएगा ठीक है जो भी confusion है चोटा मोटा confusion लेकिन जब 5 graph एक ही page पर एक view में हमें दिखता है ना भाई साब उसका मज़ा कुछ और ही होता है ठीक है तुम नीचे से कोई चीज़ देख रहे है रोड पर तुमसारी चीज़ समझ मेरे आती है काहां पर क्या है जाने तुम आप वियू से देखो टॉक्छा के लिए अप्स पता चलता है कहां पर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है राइक तो बैस आइव ठीक है जूनाव यह फोर अग्जामपल लो मेरे लिए हर बच्चा उत्रहीं इंपॉर्टन्ट है और सब का अलग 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 टाइम के तो सिर्फ तुम्हारा नाम ऐसा नहीं हो सकता है ब्रो अगर तुम ऐसा बोलोगे तो शायद में नहीं लोगा ठीक है आप देखो बिटा है यहां पर ठीक है अब देखना है यहां पर सबस्क्राइब करना तो यहां पर क्या होगा भी अभी समझने की कोशिश कुरूए बहुत मजाने वाला है ठीक है बहुत मजाने वाला है अभी देखो बर्ड्स आइव्यू बर्ड्स आइव्यू और अमीजिंग है बर्ड्स आइव्यू एकदम अमीजिंग होता है एकदम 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 ठीक है अब ध्यान दो यहाँ पर अब यहां पर देखो इलास्टी सिटी जीरो यहां पर क्या होगा इनास्टी सिटी इस इन्फिनिटी यहां पर क्या होगा यहां पर क्या होगा इलास्टी सिटी इन्फिन्फ यहां तक किसी को कोई भी प्रॉब्लम है ग्राफ देखकर समझ में आ रहा है अपन सारी चाही चीज़ेंगे ले मटर बहुत मंजा आएगा अरे बहुत मंजा आएगा ठीक हैं यहां पर क्या बूलेंगे इसको perfectly inelastic और यहाँ पर क्या बोलेंगे vertical curve यहाँ पर क्या बोलेंगे perfectly elastic इसको क्या बोलेंगे horizontal curve यहाँ पर क्या बोलेंगे unitary elastic यहाँ पर क्या बोलेंगे steeper curve यहाँ पर क्या बोलेंगे relatively inelastic यहाँ पर क्या बोलेंगे flatter curve यहाँ पर क्या बोलेंगे relatively elastic so guys and girls out there you can just check it out this is so simple right this is so simple guys we have done with this तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो relatively elastic greater than one relatively elastic flatter curve relatively inelastic steeper curve relatively elastic less than one unitary elastic equal to one perfectly inelastic equal to zero perfectly inelastic vertical curve perfectly inelastic horizontal curve perfectly inelastic infinity perfectly inelastic infinity are you getting it झ redund principles so simple यह देखिई मैसी यहाँ पर vertical curves है तो value क्या होगा value है तो curve कैसे होगा 0 है तुछ गर्शानाम क्या होगा horizontal है तो value क्या होगी value है तो curve क्यूंसा अचंसा होगा नाम क्या होगा unitary है तो value क्या होगी value 1 है तो कौन सा होगा flatter curve है तो फिर value क्या होगी value greater than 1 है तो curve कैसे होगा value greater than 1 है तो elasticity कैसे होगी steeper curve है तो क्या होगा value less than 1 है तो क्या होगा relatively inelastic है तो क्या होगा स्वाँ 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 ठीक है डन वेटा डन डना डन तो बोलिये मेरे सांथ सारे बच्चे कहने वाले हैं एक सांथ क्या हो लेंगे एंजी क्यो बबा की come on everyone enjoy the study enjoy what you're doing and then you will actually like everything around it right it is so simple it's so simple right toh meresant सारे बच्चे फिर से एक बार बो लेंगे kya बो लेंगे MCQ बबागी MCQ बबागी चलिए यह एक बार बर्स आई व्यू आप लोग ट्रॉग कर लेना I hope that you're enjoying it This is so simple And this is so amazing this is so good right चलिए right everyone are you getting it are you getting it yes sir yes sir yes sir okay so I just think that can now we should forever say revise what we have done yesterday how local nickel but the love came out of the katharites how local but the love came out of the quantity and change quantity demanded and change the camera but the love came out of the data is that it is the love came out of the data okay yeah everyone okay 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 सो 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 जस्ट और सेखेंड तो बच्छा फार्टी यहां पर देखिए है हम आपको बताना साथ है यह क्या था there is a downward movement whenever there is a downward movement there is a expansion yes that is an expansion in demand there is a downward movement there is a downward movement यहां पर क्या हो रहा है there is a upward movement it is due to the price तो upward movement बतलब क्या होगा contraction in demand, यह expansion in demand, यह contraction in demand, यहाँ पर demand curve change हो रही है, no, यहाँ पर demand curve change नहीं हो रही है, यहाँ पर movement along the demand curve है, upward movement contraction, downward movement expansion, upward movement contraction, downward movement expansion, यह change किसके कारण हो रहा है, price के कारण हो रहा है, इसको अपन क्या वोलेंगे change in quantity demanded change in quantity demanded ठीक है yes ठीक है yes जब तक सूरत चांद रहेगा mcq बाबा का नाम रहेगा भाई साव जबर दस बेटा ओसम यह है demand curve यह demand curve d1 demand curve demand curve d1 यहाँ पर आप लोग देख सकते हो राइट वर शिफ्ट यहाँ पर आप लोग देख सकते हो left रोडस Ash similarity मेंगा पर इसको रबाव यह नह पर कंसे कैट है यहां पर आप लोग देख सकते हो, rightward shift, leftward shift, downward movement, upward movement, come on everyone, downward movement, expansion, upward movement, contraction, rightward shift, क्या है, अरे बोलो ना, rightward shift, increase, leftward shift, decrease in demand, यह होता है, other factors की कारण, यह होता है, price की कारण, right everyone, are you getting it, ठीक है, ठीक है, तो यहां पर बच्चा पारटी, आपने वह कौन सा खाना सुना होगा, कौन सा खाना है वो, एक से किने, हा, हा, हृतिक रोशन का खाना सुना है, हृतिक रोशन का, हृतिक रोशन का, ठीक है, ठीक है, वो क्या है, shift, shift, ठीक है, shift हो रहा है, लेकिन आपने सुना है, वो, आपने सुना है, तोड़ीजी तो लिफ्ट करादे, ठीक है, तो तो मुब्मेंट देको यहें ऊपर गारा है नीच जा रहा है यह क्या है का है रितिक रौसन है रौसन समय नेज वाण वह रहा है था जावण दॉव है यू गाइज वेरी-वेरी समाच टिकल story इस हमें वह भी क्यों पक्कापका पकाशसे अ तो अभी अभी यह गोगा कैसिफ् movement चिक हैं okay are you getting it okay it's great amazing guys I hope that you got it now I hope that you got it now okay guys so we will wait here today I hope that हम लोगो ने मस्त कल का भी रिविजन कर लिया है आपको यहापर बताना काते हैं पचा पाड़ी किसी को भी कोई भी बी शुस्क्रिप्ट लेना होगा तो जाइए जल्दी से फटाफट से सब्सक्रिप्ट लें जीएगा कैसे लेना है सब्सक्रिप्ट में आपको बताता हूँ really I am speaking it is absolutely worth it बहुत कम प्राइजस में आपको सब्सक्रिप्ट मिल रहा है जिहां बहुत ही रिजनेबल प्राइजस में यह सब्सक्रिप्ट में आपका सिर्फ पोर्शन कंप्लीशन नहीं बिटा पोर्शन कंप्लीशन के अलावा आपका यहां पर आपको सब्सक्रिप्ट करना होगा जैसे आप लोग यहां पर सिर्फ प्राइजस प्राइजस वगरा होगा प्लस अन आइकॉनिक में आपको इंडिया के बेस्ट एडुकेटर पड़ाते इंटर अडिक्टिव लाइफ क्लासेज आपको अडिक्टर के नोट्स पीडिएफ नोट्स मिल जाएगे मितलब यहां पर स्ट्रक्टर तरीके से होगा यहां पर आप लोग देख सकते स्टेडी प्लानर कोशन अंसर प्रेक्टिस परस्टनल कुछ तो यहां पर इसलिए यह थोड़ा सा एक्स्पेंसिव लेगा आइकॉनिक लेकिन अगर मैं देखू मार्केट प्राइस से फिर भी यह बहुत ज्यादा रीजनेबल है बहुत मतलब बहुत ज्यादा रीजनेबल है तो मैं यहां पर अपलाई कर रहा हूँ डागा 10 डिय जी यह वन जिरो इस दो कोड वनस अपलाई इस कोड यूल गेट दिप्राइस आइटिग रेडिउस और 12 मंस का सुस्क्रिप्शन 16,920 और 6 मंस का सुस्क्रिप्शन तो भाया सिफ 13,000 13,000 कितना है 050 तो यू can use my code that is डागा 10 and you can just get started with your plus classes yes you can go for iconic if you want 39,510 for 24 months 34,650 for 18 months 12 months के ले 28,350 6 months के ले 21,150 light की details भी यहां पर है लेकिन माइ पसनल रेकिन पसनल रेक्मेंदेशन रेकिन माइ पसनल 55.50 में आपका इंटर भी खतम फाउंडशन भी खतम इंटर भी खतम फाउंडशन भी खतम फाउंडशन भी खतम तो टॉटल तो टॉटल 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 एवरीशन खत्म राइट donc this is absolutely amazing and yes don't forget to apply the code kya kya code है Daga 10 daga 10 डागा 10 डागा 10 daga10 डागा 10 डागा 10 डागा 10 डागा 10 stan take care guys see you soon on monday till that